बच्चों देखो ज्ञान बढ़ाओ, पढ़ते जाओ, बढ़ते जाओ। शिक्षा दर्शन। जी हाँ, पढ़ाई के साथ मस्ती भी। यह शिक्षा विभाग Rajasthan सरकार द्वारा बच्चों को टीवी के माध्यम से पढ़ाई का अपना एक अनूठा रोचक कार्यक्रम डीडी Rajasthan पर प्रसारित किया जा रहा है, जिसे सभी डीटीएच व केबल नेटवर्क के माध्यम से देखा जा सकता है। नाम है शिक्षा दर्शन। इसके अंतर्गत आप कक्षा एक से बारह तक वीडियो के माध्यम से अध्ययन कर सकते हैं। इस कार्यक्रम में आपको घर बैठे सप्ताह के प्रथम पाँच दिन सभी विषयों की विषय वस्तु अत्यंत रोचक तरीके से समझाई जाएगी तथा प्रत्येक शनिवार को विभिन्न क्षेत्रों जैसे करियर, क्राफ्ट, कला, जीवन कौशल से संबंधित जानकारी के साथ साथ मनोरंजक कहानियों व कठपुतली के खेल का भी आनंद ले सकेंगे। Rajasthan राज्य शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद Udaipur के तत्वावधान में इस कार्यक्रम के अंतर्गत कक्षा एक से बारह तक के लिए प्रतिदिन सवा तीन घंटे के लिए शैक्षिक प्रसारण किया जा रहा है, जिसमें कक्षा नौ से दस के लिए साढ़े बारह से डेढ़ बजे तक तथा कक्षा ग्यारह एवं बारह के लिए डेढ़ से ढाई बजे तक तथा कक्षा एक से पाँच के लिए तीन से साढ़े तीन बजे तक एवं कक्षा छह से आठ के लिए साढ़े तीन से सवा चार बजे तक शैक्षिक कार्यक्रम प्रसारित होगा।
बच्चों, आज हम पढ़ेंगे कक्षा छः में अंग्रेजी विषय में बुक हनी सकल से हू डिड पैट्रिक्स होमवर्क भाग दो, कक्षा सात में विज्ञान विषय में प्राणियों में पोषण, मानव में पाचन तंत्र भाग दो, व कक्षा आठ में सामाजिक विज्ञान विषय में सामाजिक एवं राजनीतिक जीवन बुक से धर्मनिरपेक्षता की समझ।
बच्चों, हम चैप्टर पढ़ रहे थे फर्स्ट। क्या नाम था उस चैप्टर का? चैप्टर का नाम था हू डिड पैट्रिक्स होमवर्क। और ये जो आपकी स्टोरी है ये किसने लिखी है? कैरोल मूर ने। तो बच्चों, हमने पढ़ा था कि जो पैट्रिक बच्चा है उसको स्कूल का होमवर्क क्या लगता है? बहुत ही बोरिंग लगता है। एक दिन क्या होता है, उसके पास एक प्यारी सी बिल्ली रहती है, कैट रहती है, उसके हाथ में वो एक छोटी सी डॉल देखता है। तो उसको क्या लगता है कि ये एक छोटी सी गुड़िया या एक डॉल है, लेकिन एक्चुअल में जब वो अपने बिल्ली के हाथ से वो डॉल छीन लेता है तो वो डॉल नहीं रहती, वो गुड़िया नहीं रहती, जबकि क्या रहता है, एक छोटी साइज का बिल्कुल आदमी रहता है, यानी टाइनियस्ट साइज का एक मैन उसको मिलता है। फिर वो आदमी उसको कहता है, पैट्रिक को क्या कहता है कि save me, don't give me back to the cat, यानी मुझे बचाओ, मुझे वापस इस बिल्ली को मत लौटाना। तो पैट्रिक क्या कंडीशन रखता है? पैट्रिक कहता है मैं आपको एक ही शर्त पे बचाऊंगा, अगर आप मेरा होमवर्क कर देंगे। तो आज के भाग में हम जानेंगे बच्चों की क्या जो एल्फ है यानी वो बौना प्राणी है वो पैट्रिक का होमवर्क करने में सफल हो पाते हैं या नहीं। तो जानते हैं पैट्रिक और एल्फ के बारे में।
And true to his word that little elf began to do Patrick's homework. जैसा कि उन्होंने कहा था, किसने? वो छोटे साइज के आदमी ने क्या कहा था उसको कि मैं आपका होमवर्क यानी तुम्हारा होमवर्क मैं कर दूंगा, और वो अब पैट्रिक का होमवर्क करना शुरू कर देता है। Except there was one glitch. Glitch यानी कोई मैकेनिकल प्रॉब्लम हो जाना, तो वो क्या करता है, हर बार कोई ना कोई प्रॉब्लम क्रिएट कर देता है। The elf didn't always know what to do and he needed help. और हर बार उसको नहीं पता होता था एल्फ को कि किस तरीके से पैट्रिक का होमवर्क करना है और ये क्या करना है, तो उसको हर बार पैट्रिक की हेल्प लेनी पड़ती थी। नीडेड यानी आवश्यकता और हेल्प होता है सहायता लेना। तो हर बार वो पैट्रिक को क्या कहता है कि please help me, please help me, यानी मेरी मदद करो। हेल्प मी, हेल्प मी, क्या कहता वो कि मेरी मदद करो, मेरी मदद करो। कौन कह रहा है? छोटा सा जो बौना प्राणी था ना वो। And Patrick would have to help in whatever way. और पैट्रिक को किसी भी तरीके से उस छोटे से आदमी की मदद करनी पड़ती थी। क्यों? क्योंकि होमवर्क किसका कर रहा था वो? पैट्रिक का ही तो होमवर्क कर रहा था, तो इसलिए उसको उसकी मदद करनी पड़ती थी। I don't know this word, the elf squeaked while reading Patrick's homework. क्या कहता है वो छोटा जो बौना प्राणी था, वो क्या कहता था, मैं इस शब्द के बारे में नहीं जानता। नो यानी जानना, और वो स्क्वीट, स्क्वीट यानी वो जोर से चिल्लाता जब पैट्रिक का होमवर्क पढ़ता, तो मैं नहीं जानता इस शब्द के बारे में। गेट मी डिक्शनरी, मेरे लिए क्या लेके आओ, एक डिक्शनरी लेके आओ। No, what is even better, look up the word and sound it out by each letter. कि डिक्शनरी लाने से अच्छा है कि डिक्शनरी ले आओ और एक एक शब्द को मुझे रीड करके सुनाओ और मुझे पढ़ के बताओ। कौन कहता है? एल्फ कहता है। When it came to maths, Patrick was out of luck. अब बच्चों जब मैथ्स की बारी आई तो आपको पता मैथ्स से जो आपका गणित सब्जेक्ट उससे मोस्ट ऑफ बच्चों को क्या लगता है, डर सा लगता है कि हम कर पाएंगे या नहीं कर पाए। पैट्रिक भी आप जैसा ही एक बच्चा है, तो पैट्रिक का क्या हुआ, जब अब उसके मैथ सब्जेक्ट की बारी आती है तो पैट्रिक का लक भी साथ नहीं देता है, यानी वो बहुत घबरा जाता है। What are time tables? The elf shrieked. अब वो क्या करता है, एल्फ जो बौना प्राणी जोर से चिल्लाता था कि टाइम टेबल्स क्या होती है, हमको नहीं पता टाइम टेबल्स क्या होती है। कौन कहता है? वो छोटी साइज का आदमी। We elves never need that. और हमें इन टाइम टेबल्स की कभी भी जरूरत नहीं पड़ी। नीड यानी आवश्यकता या जरूरत नहीं पड़ी। And addition and subtraction and division and fraction, कि आपके जो भी एडिशन है, जोड़ है, गुणा है, बाकी है, भाग है, इन सब की ज़रूरत हम लोगों को नहीं पड़ती है। कौन बता रहा है? एल्फ बता रहा है। Here sit down beside me, यहाँ और मेरे पास बैठो। बिसाइड यानी बगल में या पास में। You simply must guide me, और तुम्हें मुझे गाइड करना होगा। गाइड मतलब तुम्हें मुझे बताना होगा कि किस तरीके से मैं तुम्हारा होमवर्क करूं।
Elves know nothing of human history, to them it is a mystery. अब एल्फ कह रहा है कि हमें तो मानवीय इतिहास के बारे में यानी ह्यूमन हिस्ट्री के बारे में हम कुछ भी नहीं जानते हैं, ये हमारे लिए क्या है, एक रहस्य है। मिस्ट्री यानी रहस्य है। So the little elf already a shouter just got louder. अब वो चिल्ला तो पहले से ही रहा था बच्चों, अब वो और ज्यादा जोर से चिल्लाना शुरू कर देता है। कौन? वो बोना प्राणी। Go to the library, I need books. के लाइब्रेरी में जाओ और मेरे लिए क्या लेके आओ, और भी बुक्स लेके आओ। मोर एंड मोर बुक्स, बहुत सारी किताबें। And you can help me read them too, और तुम मुझे वो सब किताबें पढ़कर बताओगे। फोटो में देखिए बच्चों, ये है पैट्रिक, ओके, और ये वो कह रहा है ना खूब सारी बुक्स लेके आओ, बहुत सारी, तो ये देखो बुक्स हैं, ओके। और ये कौन है आपका एल्फ, यानी वो छोटा छोटी साइज का जो व्यक्ति उसको मिला था ना एज ए डॉल, उसको लगा था गुड़िया है, लेकिन वास्तव में वो क्या था, वो तो एक एल्फ था। तो ये उसको बता रहा है कि तुम मुझे रीड करके बताओ, तुम मेरी हेल्प करोगे तभी मैं तुम्हारी हेल्प कर पाऊंगा। और यहाँ जो पैट्रिक है, मैथ्स की बारी आ गई है तो वो बहुत परेशान सा दिख रहा है। तो इस तरीके से इसने किया। अब आगे देखेंगे बच्चों हम कि क्या एल्फ जो है वो पैट्रिक का होमवर्क करने में सफल हो पाता है या नहीं, ये जानने के लिए मिलेंगे पार्ट नंबर थर्ड में। इसके अलावा आज के आपके ग्रामर सेक्शन के ऑपोजिट देख लेते हैं बच्चों। फर्स्ट है कर्स्ड, कर्स्ड होता है श्राप देना, ठीक है। ब्लास्ट यानी आशीर्वाद हो गया उसका आंसर। सेकंड है सिट यानी बैठना, आंसर क्या हो जाएगा स्टैंड यानी खड़े होना। थर्ड है डाउन यानी नीचे, और ऑपोजिट क्या हो जाएगा उसका अप यानी ऊपर। फोर्थ है बच्चों रीड यानी पढ़ना, और इसका आंसर क्या हो जाएगा राइट यानी लिखना। And the fifth and the last is night, night means रात, और डे हो जाएगा इसका आंसर, डे मीन्स दिन। तो इस तरीके से आपको ये सारे अपनी कॉपी में कर लेने हैं और इनको लर्न भी करना है, ठीक है। मिलेंगे पार्ट नंबर थर्ड में, तब तक पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। Thank you.
बच्चों, आज का अगला पाठ कक्षा सात में विज्ञान विषय में प्राणियों में पोषण, मानव में पाचन तंत्र भाग दो।
बच्चों, हम पढ़ रहे हैं कक्षा सात का विज्ञान विषय का अध्याय दो, प्राणियों में पोषण। बच्चों, इस पाठ के पिछले भाग में हमने समझा था कि मनुष्य के अंदर भोजन का अंतर्ग्रहण किस प्रकार से होता है और इसी के साथ साथ हमने ये भी समझा था कि मनुष्य में दांत कौन-कौन से प्रकार के पाए जाते हैं। बच्चों, इस भाग में हम समझेंगे कि आगे ग्रसिका, आमाशय और छोटी आंत में भोजन का पाचन किस प्रकार से होता है। तो चलिए बच्चों शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले हम ले लेते हैं हमारे दो प्रश्न जो पिछले वीडियो में मैंने आपको होमवर्क के लिए दिए थे। एक बार हम उनका सही उत्तर चेक कर लेते हैं। तो पहला प्रश्न था बच्चों कि अंतर्ग्रहण किसे कहते हैं। तो बच्चों आप सभी जानते हैं कि भोजन को या आहार को हमारे शरीर के अंदर लेने की क्रिया क्या कहलाती है, अंतर्ग्रहण कहलाती है। दूसरा प्रश्न था बच्चों कि मनुष्य में दांत कितने प्रकार के होते हैं? तो कितने प्रकार के दांत होते हैं बच्चों मनुष्य में? चार प्रकार के दांत पाए जाते हैं। कौन कौन से होते हैं? कृंतक, रदनक, अग्रचवर्णक और चवर्णक। तो इस तरह के चार प्रकार के दांत, यानी कि कुल कितने दांत होते हैं? बत्तीस दांत मनुष्य में पाए जाते हैं। चलिए बच्चों, ये हो गए दोनों प्रश्नों के उत्तर। अब बढ़ते हैं हम हमारे टॉपिक की तरफ। तो हम पढ़ रहे थे बच्चों मनुष्य में पाचन के बारे में। तो भोजन का पाचन किस प्रकार से होगा? तो बच्चों पिछले भाग में हमने क्या किया था? भोजन का अंतर्ग्रहण किया था। किसके द्वारा? मुख के द्वारा। अब क्या होगा बच्चों, हमारे मुख के अंदर जो लार ग्रंथियां, जिन्हें लाला ग्रंथि भी कहते हैं, ये क्या करती है? लार रस का स्रावण करती है। और जब हमने भोजन को मुख में ले लिया तो क्या होगा बच्चों, जब हम भोजन को चबा रहे हैं तो इन लाला ग्रंथियों से लार रस स्रावित होता है, जो हमारे भोजन के साथ में मिल जाता है, जिससे भोजन क्या होगा हमारा लुगदीनुमा यानी कि लस लसा और चिकना हो जाता है। और क्या होगा बच्चों, ये जो लार है इससे भोजन का आंशिक पाचन यहाँ पर प्रारंभ हो जाता है। सबसे पहले किसका पाचन शुरू होता है बच्चों? मंड यानी कि वसा का पाचन यहाँ से प्रारंभ होता है। अब जब भोजन में लार मिल गई है तो क्या होगा, इससे भोजन को निगलने में आसानी होगी। बच्चों इस भोजन को निगलने में हमारी सहायता कौन करता है? हमारी सहायता करती है हमारी जीभ। जीभ क्या होती है बच्चों? ये एक मांसल पेशीय अंग होती है जो पीछे की ओर मुख गुहिका के अधर तल से जुड़ी हुई होती है। बच्चों जो हमारी जीभ होती है इसका अग्रभाग स्वतंत्र होता है और यह किसी भी दिशा में मुड़ सकता है। पता है ना बच्चों, आपकी जीभ जो है उसका जो अग्रभाग है उसे हम किसी भी दिशा में घुमा सकते हैं। बच्चों ये जो जीभ होती है ये हमें बोलने में भी सहायता करती है और इसके साथ ही इसका क्या भी कार्य है कि भोजन में ये लार मिलाने का कार्य भी करती है। और क्या करेंगे हम इस जीभ की सहायता से? भोजन को हम आगे की ओर निगलते हैं। क्या कर रहे हैं जीभ? भोजन को निगलने में भी हमारी सहायता करती है। बच्चों हमारी जो जीभ होती है उस पर इस तरह से जो है विभिन्न स्वाद कलिकाएं उपस्थित होती है, जिनकी सहायता से हमें अलग-अलग स्वाद का पता चलता है। यानी कि हमारा भोजन मीठा है, खट्टा है, कड़वा है, वो हमें किसकी सहायता से पता चलेगा? जीभ पर उपस्थित इन स्वाद कलिकाओं के द्वारा हमें पता चलता है। तो बच्चों जब हमने जीभ की सहायता से भोजन को निगल लिया है तो कहाँ पहुंच जाएगा भोजन? भोजन पहुंच जाएगा भोजन नली या ग्रसिका में। यानी कि निगला हुआ भोजन कहाँ चला जाता है? हमारी ग्रसिका के अंदर पहुंच जाता है। ग्रसिका कहाँ पर होती है बच्चों? ग्रसिका हमारे गले और वक्ष से होती हुई नीचे की ओर जाती है। आगे किसमें खुलती है ग्रसिका? आमाशय में खुलती है। तो बच्चों इस ग्रसिका से होता हुआ भोजन कहाँ पहुंच जाएगा? आमाशय में पहुंच जाएगा। ये जो ग्रसिका है इसकी भित्ति में संकुचन होता रहता है। इस तरह से देखिए, इस तरह से ये संकुचित होती रहती है और भोजन जो है वो गति करता हुआ नीचे कहाँ पहुंच जाता है? आमाशय में पहुंच जाता है। बच्चों कभी-कभी ऐसा होता है कि आमाशय हमारे खाए हुए भोजन को स्वीकार नहीं करता है और इसे वमन या उल्टी के द्वारा बाहर निकाल दिया जाता है। बच्चों, यदि मान लीजिए हमने कोई खराब खाद्य पदार्थ खा लिया है तो क्या होगा, हमें उल्टी हो जाती है और जो भोजन पदार्थ है वो वापस से ग्रसिका से होता हुआ, मुख गुहा से होता हुआ कहाँ जाता है, बाहर आ जाता है। लेकिन यदि मान लीजिए ग्रसिका ने जो भोजन भेजा है उसे आमाशय ने स्वीकार कर लिया तो कहाँ पहुँच जाएगा भोजन, आगे आमाशय के अंदर पहुँच जाएगा और आमाशय में क्या होगा, इस भोजन का पाचन होगा। बच्चों, आमाशय क्या होता है, आमाशय एक मोटी भित्ति वाला थैली नुमा संरचना होती है। चित्र में देखिए इस तरह से एक थैली नुमा संरचना होती है और ये कैसा होता है बच्चों, चपटा होता है और जे की आकृति का होता है। चित्र में आपको दिखाई दे रहा है कैसा है ये, जे की आकृति का होता है। और बच्चों, ये हमारी आहार नाल का सबसे चौड़ा भाग होता है। तो क्या हुआ यहाँ पर, जब ग्रसिका से खाद्य पदार्थ आया तो आगे किसमें चला जाएगा, वो आमाशय में पहुँच जाएगा। और ये जो आमाशय बच्चों आगे किसमें खुलेगा, ये खुलेगा क्षुद्रांत में, यानी कि छोटी आंत में खुलता है। तो बच्चों यहाँ पर जो आमाशय है इसके अंदर भी भोजन का पाचन प्रारंभ होता है। तो यहाँ पर क्या होता है, जो आमाशय की आंतरिक भित्ति होती है ये श्लेष्मा, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल तथा पाचक रस का स्रावण करती है। बच्चों जो श्लेष्मा है ये क्या करता है, आमाशय के आंतरिक स्तर की सुरक्षा करता है, जबकि जो हाइड्रोक्लोरिक अम्ल है ये क्या करेगा बच्चों, जीवाणुओं को नष्ट करता है। जो जीवाणु भोजन के साथ में आमाशय तक पहुँच जाते हैं उनको नष्ट करने का कार्य कौन करता है, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल करता है। इसी के साथ साथ बच्चों ये क्या करता है कि जो भोजन का माध्यम है उसे अम्लीय भी बना देता है, जिससे क्या होगा कि जो यहाँ पर पाचक रस है वो अपना कार्य कर पाते हैं। तो बच्चों पाचक रस किससे स्रावित हो रहा है, यहाँ पर इस आमाशय की भित्ति से स्रावित होगा और ये क्या करेगा, प्रोटीन का पाचन करता है, यानी कि प्रोटीन को सरल पदार्थों में बदल देता है। तो यहाँ पर भी क्या हो गया है, भोजन का पाचन यहाँ पर प्रारंभ हो गया है। अब बच्चों कभी-कभी क्या होता है कि जब भी हम खाना खाते समय बात कर रहे हैं या हम तेजी से खाना खाते हैं तो क्या होता है, ये जो खाद्य कण है ये हमारी श्वास नली में चले जाते हैं और हमें हिचकी आती है या जोर-जोर से खांसी आने लगती है। बच्चों ऐसा क्यों होता है, क्योंकि जो श्वास नली है ये क्या करती है, नासिका से आने वाली वायु को फेफड़ों तक पहुंचाती है और बच्चों ये ग्रसिका के साथ-साथ चलती है। तो जो ग्रसनी वाला भाग होता है उसमें वायु और भोजन मार्ग एक ही होते हैं। तो क्या हो रहा है यहाँ पर, जैसे ही वायु किसमें से जा रही है, श्वास नली से होते हुए फेफड़ों में जा रही है और जो हमारा भोजन है ये ग्रसिका से होता हुआ आगे कहाँ जाता है, आमाशय में चला जाता है। लेकिन जहाँ पर ग्रसनी है वहाँ पर क्या है, दोनों मार्ग एक ही होते हैं। अब सामान्य परिस्थितियों में क्या होता है बच्चों, जब हम भोजन को निगलते हैं तो एक मांसल रचना होती है, वॉल्व होते हैं, जो क्या करता है, श्वास नली को ढक लेता है, यानी कि भोजन सामान्य परिस्थितियों में श्वास नली में नहीं जाता है और कहाँ पहुँच जाता है भोजन, ग्रसनी से होते हुए आमाशय में चला जाता है। लेकिन यदि हम जल्दी जल्दी खा रहे हैं या खाते समय हम बात कर रहे हैं तो क्या होगा, भोजन के कण जो होते हैं वो हमारी श्वास नली में प्रवेश कर जाते हैं और इसीलिए हमें घुटन महसूस होती है या हमें खांसी आती है। तो इसीलिए हमें भोजन जो है वो धीरे धीरे शांति से करना चाहिए। आगे हम बात करते हैं बच्चों इस आमाशय की कार्य प्रणाली की, यानी कि यहाँ पर भोजन का पाचन किस प्रकार से होता है। तो बच्चों, इस आमाशय की कार्य प्रणाली की खोज एक बहुत ही रोचक घटना के साथ में हुई थी। क्या हुआ था बच्चों? चलिए बच्चों, आगे हम बात करें आमाशय की कार्य प्रणाली की। तो आमाशय की कार्य प्रणाली की खोज एक बहुत ही रोचक घटना के साथ में हुई थी। क्या हुआ था बच्चों? सन 1822 में सेंट मार्टिन नामक जो व्यक्ति था, उसको गोली लगने से वह घायल हो गया था। और गोली कहाँ लगी थी बच्चों? उसके वक्ष में लगी थी। तो तुरंत उसे चिकित्सक, कौन से चिकित्सक थे बच्चों? विलियम ब्यूमांट, जो एक सैनिक चिकित्सक थे, उनके पास में उसे ले जाया गया। तो इन्होंने क्या किया बच्चों? ब्यूमोंट ने उसका उपचार किया। तो उन्होंने उसकी जान तो बचा ली, लेकिन जो उसके आमाशय में छिद्र हो गया था उसे वो भली भांति बंद नहीं कर पाए। उन्होंने क्या किया? केवल उसे एक पट्टी से ढक दिया। तो बच्चों, इन ब्यूमोंट ने क्या किया? इस छिद्र के अंदर जब झांक कर देखा तो इन्हें जो है बहुत ही रोचक प्रेक्षण वहां पर दिखाई दिए। क्या हो रहा था बच्चों वहां पर कि जो आमाशय था ये क्या कर रहा था? भोजन का मंथन कर रहा था। भोजन जो है इस आमाशय में गोल गोल घूम रहा था। इसी के साथ साथ बच्चों, जो आमाशय की भित्ति थी उसे कुछ तरल स्रावित हो रहे थे, जो क्या कर रहे थे? इस भोजन को पचा रहे थे। तो बच्चों, यहाँ पर उन्होंने देखा कि आमाशय जो है वो क्षुद्रांत में तभी खुलेगा जब यहाँ पर भोजन का पाचन पूरा हो जाएगा, यानी कि उससे पहले आमाशय से भोजन जो है वो क्षुद्रांत में नहीं पहुंच पाएगा। तो इस तरह से इस आमाशय की कार्यप्रणाली की खोज हुई। अब बच्चों, जब आमाशय में भोजन का पाचन हो गया तो आगे भोजन कहाँ पहुंच जाएगा? आगे भोजन पहुंचेगा बच्चों क्षुद्रांत, यानी कि छोटी आंत में। अब बच्चों, इसका नाम तो क्या रखा है हमने? छोटी आंत, लेकिन इसकी लंबाई कितनी होती है? लगभग 7.5 मीटर लंबी अत्यधिक कुंडलित नली होती है। बहुत ज़्यादा ये गोल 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 घूमी हुई होती है, कुंडलित नली होती है। इसे क्या कह रहे हैं हम? छोटी आंत। अब छोटी आंत हम इसे क्यों कह रहे हैं बच्चों? क्योंकि इसका व्यास बहुत ही कम होता है, बहुत ही पतली नली होती है। तो बच्चों, इससे दो पाचक ग्रंथियां यकृत और अग्नाशय ये जुड़ी हुई होती है, यानी कि इन दोनों ग्रंथियों का जो स्राव है वो कहाँ पर आएगा? क्षुद्रांत के अंदर आता है। यकृत क्या है बच्चों? यकृत एक गहरे लाल भूरे रंग की ग्रंथि है और ये हमारे शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि भी होती है। ये क्या करती है बच्चों? पित्त रस का निर्माण करती है। ये जो पित्त रस है एक थैली में संग्रहित होता है जिसे हम कहते हैं बच्चों पित्ताशय, और ये पित्त रस वसा के पाचन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। दूसरी ग्रंथि है बच्चों अग्नाशय ग्रंथि। ये जो अग्नाशय ग्रंथि होती है ये हल्के पीले रंग की बड़ी ग्रंथि होती है, जो कहाँ पर स्थित होती है? आमाशय के ठीक नीचे स्थित होती है और ये अग्नाशय रस स्रावित करती है। बच्चों, जो अग्नाशयी रस है ये कार्बोहाइड्रेट और प्रोटीन पर क्रिया करता है, यानी कि उन्हें सरल पदार्थों में तोड़ता है। बच्चों, क्या होगा, जो आंशिक रूप से पचा हुआ भोजन है ये क्षुद्रांत के निचले भाग में आता है, जहाँ पर क्या होगा, जो आंत्र रस है वो पाचन की क्रिया को पूर्ण करता है। तो बच्चों, कार्बोहाइड्रेट जो है वो किसमें बदल जाता है, ग्लूकोज में परिवर्तित हो जाता है। इसी के साथ साथ जो वसा है वो वसा अम्ल और ग्लिसरॉल में बदल जाती है। और प्रोटीन का पाचन किसमें हो जाता है बच्चों, अमीनो अम्लों में। यानी कि यहाँ पर क्या हो रहा है कि क्षुद्रांत के अंदर भोजन के सभी घटकों का पाचन पूरा हो गया है। यानी कि हम कह सकते हैं कि क्षुद्रांत में क्या होता है, भोजन का पूरी तरह से पाचन हो जाता है। अब आगे क्या होगा बच्चों, आगे होगा इस पचित भोजन का अवशोषण। तो क्या हो जाएगा, क्षुद्रांत में अवशोषण भोजन का किस प्रकार से होता है उसको समझते हैं। तो बच्चों, जो पचित भोजन है ये अवशोषित होकर कहाँ पहुंच जाएगा, क्षुद्रांत की भित्ति में जो रुधिर वाहिकाएं हैं वहां पर चला जाता है। और इस प्रक्रम को हम क्या कहते हैं बच्चों, अवशोषण कहते हैं। यानी कि पचित भोजन का क्या हो रहा है, यहाँ पर अवशोषण हो रहा है। बच्चों, जो क्षुद्रांत की भित्ति होती है उसके अंदर कुछ ऐसे अंगुली नुमा प्रवर्ध पाए जाते हैं जो क्या करते हैं बच्चों, ये प्रवर्ध दीर्घरोम अथवा रसांकुर कहलाते हैं। और ये क्या करेंगे, जो पचित भोजन है उसके अवशोषण के लिए सतह को बढ़ा देते हैं, यानी कि तल क्षेत्र को बढ़ा देते हैं। अब क्या होगा बच्चों, ये दीर्घरोम क्या करेंगे, अवशोषित भोजन को रुधिर वाहिकाओं तक ले जाएंगे। और ये जो रुधिर वाहिका है ये क्या करेगी, पचित भोजन को शरीर के विभिन्न भागों तक ले जाती है। यानी कि पचित भोजन जो है वो शरीर के सभी भागों तक स्थानांतरित हो जाता है। बच्चों, अब क्या होगा कि ये जो पदार्थ है इनका उपयोग जटिल पदार्थों को बनाने में किया जाता है, जिससे क्या होगा, हमें ऊर्जा प्राप्त होगी। इस प्रक्रम को हम क्या कहते हैं बच्चों, स्वांगीकरण कहते हैं। यानी कि यहाँ पर क्या हो रहा है, भोजन के अवशोषण के बाद में कौन सी क्रिया होगी, भोजन का, पचित भोजन का स्वांगीकरण। अब बच्चों, कोशिकाओं के अंदर जो ग्लूकोज है वो क्या होगा, ऑक्सीजन की उपस्थिति में विघटित होता है और कार्बन डाइऑक्साइड और जल में विभक्त हो जाता है और इस प्रक्रम में ऊर्जा भी मुक्त होती है और इस ऊर्जा का उपयोग ही हम विभिन्न कार्यों को करने में करते हैं। यानी कि यहाँ पर क्या हो रहा है, हमें इस पचित भोजन के द्वारा ऊर्जा प्राप्त होती है। अब बच्चों, इस प्रक्रिया में कुछ भोजन ऐसा भी होता है जो अपचित रह जाता है, यानी कि जिसका पाचन नहीं होता है। तो भोजन का वह भाग जिसका पाचन नहीं होता है ये कहाँ पहुंच जाएगा बच्चों, बृहदांत्र में भेज दिया जाता है। तो अपचित भोजन कहाँ पहुंच गया है बच्चों, बृहदांत्र में पहुंच गया है। अब क्या होगा बच्चों, ये जो बृहदांत्र होती है इसे हम बड़ी आंत भी कहते हैं। क्यों कहते हैं? क्योंकि ये क्षुद्रांत की अपेक्षा चौड़ी होती है, लंबाई में तो ये छोटी होती है, इसकी लंबाई जो है वो लगभग 1.5 मीटर तक होती है, लेकिन फिर भी हम क्या कह रहे हैं, इसे बड़ी आंत कहते हैं। क्यों? क्योंकि इसका व्यास अधिक होता है। अब अपचित भोजन कहाँ पहुंच गया है, बृहदांत्र में पहुंच गया है। तो क्या होगा, इसमें से जल और खनिज लवणों को अवशोषित कर लिया जाता है और जो शेष बचा हुआ पदार्थ है वो मलाशय में चला जाता है और अर्ध ठोस मल के रूप में वहां पर संग्रहित रहता है, जिसे क्या किया जाता है बच्चों, समय समय पर गुदा के द्वारा हमारे शरीर से बाहर निकाल दिया जाता है और इसे हम कहते हैं बच्चों निष्कासन। यानी कि यहाँ पर यदि हम पाचन की, भोजन की पाचन की प्रक्रिया को देखें तो सबसे पहले हमने क्या किया, भोजन का अंतर्ग्रहण किया, उसके बाद में उस भोजन का पाचन हुआ, फिर क्या किया हमने, अवशोषण किया, उसके पश्चात स्वांगीकरण, और जो अपचित भोजन था उसे हमने निष्कासन के द्वारा बाहर निकाल दिया। चलिए बच्चों, ये तो हो गई मनुष्य में पाचन की प्रक्रिया। अब हम बात करते हैं कि जो घास खाने वाले जंतु होते हैं उनमें भोजन का पाचन किस प्रकार से होता है। तो बच्चों, आपने देखा होगा कि जो गाय, भैंस या घास खाने वाले जंतु होते हैं ये क्या करते हैं, घास को जल्दी जल्दी से खा लेते हैं और अपने आमाशय में इकट्ठा कर लेते हैं। और जब कभी भी ये फ्री बैठे होते हैं तो आपने देखा होगा कि इनका मुंह हमेशा चलता रहता है। क्या करते हैं ये कि भोजन को वापस से अपने मुंह में लाते हैं और फिर उसे अच्छे से चबाते हैं। तो बच्चों, आमाशय का वह भाग जिसके अंदर ये क्या कर रहे हैं, इस भोजन को पहले इकट्ठा करते हैं, ये क्या कहलाता है, रूमेन यानी कि प्रथम आमाशय कहलाता है। बच्चों, ये जो जंतु होते हैं इनके अंदर आमाशय चार भागों में बटा होता है और इस रूमेन के अंदर क्या होता है बच्चों, भोजन का आंशिक पाचन हो जाता है, जिसे हम क्या कहते हैं, जिसे हम जुगाल या कड़ कहते हैं। चित्र में देखिए बच्चों, ये जो है इसका आमाशय है, तो इसका जो ये भाग है ये क्या कहलाता है, रूमेन यानी कि प्रथम आमाशय कहलाता है। जब जंतु जल्दी जल्दी भोजन को निगल रहा है तो वो कहाँ पहुंच जाएगा, इसके रूमेन में पहुंच जाता है। और फिर क्या करते हैं बच्चों, ये जो जंतु होते हैं ये छोटे छोटे पिंडकों के रूप में भोजन को वापस से अपने मुंह में लाते हैं और चबाते रहते हैं। तो इस तरह से ये क्या कर रहे हैं, जुगाली करते हैं। तो इन जंतुओं को हम क्या कहते हैं बच्चों, इन्हें हम रूमिनेंट अथवा रोमंथी जंतु कहते हैं। और ये जो प्रक्रम है इसे क्या कहते हैं हम, रोमंथन यानी जुगाली करना कहते हैं। बच्चों, ये जंतु अधिकतर किसका भोजन करते हैं, घास का भोजन करते हैं। तो घास के अंदर सेलुलोज की प्रचुरता होती है। सेलुलोज क्या है बच्चों, एक प्रकार का कार्बोहाइड्रेट है। तो जंतु जैसे कि हिरण या जो रूमिनेंट पशु हैं, इनके रूमेन के अंदर सेलुलोज का पाचन करने के लिए विशेष प्रकार के जीवाणु पाए जाते हैं। बच्चों, ये जो जीवाणु होते हैं ये मनुष्य की आहार नाल में अनुपस्थित होते हैं, इसीलिए मनुष्य के द्वारा सेलुलोज का पाचन नहीं किया जा सकता। इसके अलावा बच्चों, घोड़ा, खरगोश आदि जो जंतु होते हैं इनके क्षुद्रांत और बृहदांत्र के बीच में एक थैली नुमा संरचना होती है, जिसे क्या कहते हैं बच्चों, अंधनाल कहते हैं। तो यहाँ पर क्या होगा बच्चों, सेलुलोज का पाचन होता है इस अंधनाल में। इस अंधनाल के अंदर जो है ऐसे जीवाणु उपस्थित होते हैं जो क्या करेंगे कि भोजन में उपस्थित सेलुलोज को पचा देते हैं। चलिए बच्चों, आगे हम बात करते हैं कि जो अमीबा है उसके अंदर भोजन का पाचन किस प्रकार से होता है। बच्चों, आप सभी जानते हैं कि अमीबा क्या है, जल में पाए जाने वाला एक एक कोशिकीय जीव होता है। इसकी हम कोशिका की संरचना की बात करें तो इसके अंदर एक कोशिका झिल्ली होती है जिसमें क्या होता है, गोल केंद्रक होता है और कोशिका द्रव्य भरा होता है। इसके अलावा बच्चों, इसमें बुलबुले के समान अनेक धानियां होती है। ये जो अमीबा होता है बच्चों, निरंतर अपनी आकृति को बदलता रहता है। और जब इसे गति करनी होती है तो ये क्या करता है, पादाभ यानी कि कूटपाद का निर्माण करता है। इसमें एक या अधिक अंगुली के समान प्रवर्ध बनते हैं और क्या कर, जिन्हें हम क्या कहते हैं बच्चों, इन्हें हम कहते हैं पादाभ या फिर कृत्रिम पांव इन्हें कहते हैं। इनकी सहायता से क्या करता है, अमीबा गति करता है। ये जो पादाभ होते हैं बच्चों, ये भोजन के अंतर्ग्रहण में भी सहायता करते हैं। किस तरह से होता है भोजन का अंतर्ग्रहण इसमें, कि जब भी अमीबा को भोजन का आभास होगा तो ये क्या करेगा, जैसे मान लीजिए ये यहाँ पर इसको पता चल गया कि यहाँ पर क्या है, कोई खाद्य कण है, तो ये इसके चारों ओर क्या करता है, इस तरह से पादाभ का निर्माण करता है और भोजन को अंदर की ओर निगल लेता है। और फिर क्या होगा, जो खाद्य धानी है, यहाँ पर मान लीजिए खाद्य धानी है, इसके अंदर जो है भोजन जाकर फंस जाएगा और इस खाद्य धानी में ही भोजन का पाचन होता है और इसके द्वारा ही जो अपचित भोजन है उसे शरीर से बाहर निकाल दिया जाता है। देखिए यहाँ पर क्या होगा, इसमें पाचक रस स्रावित होंगे खाद्यधानी में और भोजन का जब पाचन हो जाएगा तो अपचित भोजन को जो है वो किनारे पर ये खाद्यधानी चली जाती है और वहां जाकर फट जाती है। और क्या होता है, जो अपचित भोजन है वो शरीर से बाहर निकल जाता है। किस तरह से होता है बच्चों कि खाद्यधानी के अंदर पाचक रस स्रावित होते हैं। ये क्या करेंगे, ये इस खाद्य पदार्थ पर क्रिया करके उन्हें सदल, सरल पदार्थों में बदल देते हैं। और फिर क्या होगा, जो पचा हुआ भोजन है वो धीरे धीरे अवशोषित हो जाएगा और ये भोजन किस काम में आएगा, अमीबा की वृद्धि और गुणन करने के लिए उपयोग में लिया जाता है। और जो अपचित भोजन है उसे भी खाद्य धानी के द्वारा बाहर निकाल दिया जाता है। तो इस तरह से क्या होता है, अमीबा में भोजन का अंतर्ग्रहण और उसका पाचन होता है। तो बच्चों यदि हम देखें तो जो सभी जीव हैं इनके अंदर क्या हो रहा है, पाचन की जो आधारभूत प्रक्रिया है वो समान होती है। यानी कि सभी में क्या हो रहा है कि भोजन में उपस्थित जो जटिल पदार्थ हैं उन्हें सरल पदार्थों में बदला जा रहा है और इस प्रक्रम में ऊर्जा मुक्त होती है। तो सभी जीव जो हैं इस ऊर्जा का उपयोग अपने शरीर की वृद्धि और विकास के लिए करते हैं। तो हम कह सकते हैं कि सभी जीवों में भोजन के पाचन का जो मूलभूत प्रक्रम है वो समान होता है। तो बच्चों यहाँ पर हमारा ये भाग कंप्लीट होता है। इसी के साथ साथ हमारा ये पार्ट भी यहाँ पर कंप्लीट होता है। मुझे उम्मीद है कि इस वीडियो में हमने जो भी बातें की है वो आपने अच्छे से समझी होगी और अपनी कॉपी में नोट कर ली होगी। तो बच्चों मिलेंगे हम अगले वीडियो में इस पार्ट के अभ्यास प्रश्नों के साथ। तब तक आप पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। धन्यवाद।
बच्चों, आज का अगला पाठ कक्षा आठ में सामाजिक विज्ञान विषय में सामाजिक एवं राजनीतिक जीवन बुक से धर्मनिरपेक्षता की समझ।
बच्चों, हम पढ़ रहे हैं सामाजिक और राजनीतिक जीवन का द्वितीय अध्याय, धर्मनिरपेक्षता की समझ। इस अध्याय के तहत हम जानेंगे कि धर्म को राज्य से अलग रखना क्यों महत्वपूर्ण है, यानी और भारतीय धर्मनिरपेक्षता क्या है और भारतीय धर्मनिरपेक्षता दूसरे लोकतांत्रिक देशों की धर्मनिरपेक्षता से किस तरह अलग है। ये तीनों बिंदुओं को लेकर हम इस अध्याय का अध्ययन करेंगे। बच्चों, इस शब्द में आपको धर्म नजर आता है। धर्म से तात्पर्य क्या होता है? धर्म का नाम आते ही आपके मस्तिष्क में बहुत सारी तस्वीरें आ गई होंगी। जैसे हिंदू धर्म के लोग तिलक लगाते हैं, मुस्लिम धर्म के लोग दाढ़ी बनाते हैं, सिख धर्म के लोग पगड़ी पहनते हैं, बौद्ध धर्म के लोग एक अपना चोला पहन के रखते हैं। तो इस तरीके से बहुत सारी तस्वीरें आपके मस्तिष्क में आ रही होंगी। यानी भारत में बहुत सारे धार्मिक अनुयायी होते हैं। इसी तरीके से इनकी अपनी अपनी पूजा करने की, अपने ईश्वर को मानने की, अपनी आस्थाओं को जाहिर करने की पद्धतियाँ होती हैं, कुछ नियम होते हैं और ये नियम अपने अपने धर्म के अनुसार माने जाते हैं। यानी धर्म से हमारा क्या तात्पर्य होता है भाई? धर्म से ये तात्पर्य होता है कि मनुष्य को अपने भगवान में आस्था जताने का जो तरीका होता है वो क्या होता है और व्यक्ति अपने धार्मिक रूप से किन-किन नियमों का पालन करता है। तो इस धर्म से हमारा अर्थ है। इस धर्म के अलावा एक धर्म और होता है बच्चों, जिस तरीके से हम बात करते हैं कि मनुष्य का धर्म होता है, जैसे सत्य बोलना हमारा धर्म है, ईमानदारी रखना हमारा धर्म है, तो ये धर्म जो दोनों अलग-अलग हैं। तो ऐसे में आपको हमारे जो धर्मनिरपेक्षता की बात होती है तो हमें पंथ का जो पंथ शब्द है उसका उपयोग करें तो ज़्यादा अच्छा लगेगा। यानी जिसमें हम पूजा अर्चना की जो स्थिति होती है, जो इस प्रकार से हम पूजा अर्चना का जो हमारे नियम होते हैं उसके आधार पर हम लोगों को विभाजित करते हैं, उस धर्म से इस शब्द का की समझ बनती है। ठीक है, तो इस तरीके से हम इसको पढ़ते हैं। धर्मनिरपेक्षता क्या है? आपकी किताब में दिया गया है कि धर्मनिरपेक्षता से आपका मतलब क्या है। तो बच्चों, धर्मनिरपेक्षता के तहत हम बातों को किस तरीके से देखते हैं कि जो भारतीय संविधान है वो धार्मिक विश्वासों और तौर तरीकों को अपने आने की पूरी छूट देता है। पहली बात तो क्या है कि धर्मनिरपेक्षता का मतलब ये होता है कि देश में रहने वाले जितने भी लोग होते हैं उनको किसी भी तरीके के धार्मिक जो क्रियाकलाप होते हैं उनको अपनाने की स्वतंत्रता होती है। दूसरा, सबके लिए समान धार्मिक स्वतंत्रता के इस विचार को ध्यान में रखते हुए भारतीय राज्य ने धर्म और राज्य की शक्ति को एक दूसरे से अलग रखने का की रणनीति अपनाई है। यानी हमारे संविधान ने राज्य को और धर्म को अलग-अलग रखा है। तो इसे ही क्या कहते हैं, धर्म को राज्य से अलग रखने की इसी अवधारणा को धर्मनिरपेक्षता कहा जाता है। धर्म और राज्य में जो ये पृथक्करण किया गया है इसी को हम धर्मनिरपेक्षता कहते हैं। समझ में आया? यानी कि जो राज्य है वो किसी भी धर्म को, जैसे मान लो ये एक राज्य है, ये हमारा देश है, इसमें बहुत सारे धर्म के लोग रहते हैं, हिंदू रहते हैं, मुस्लिम रहते हैं, सिख रहते हैं, जैन रहते हैं या फिर ईसाई रहते हैं। तो हमारा जो राज्य क्या करेगा भाई, इन सभी धर्मों के जो लोग हैं इनको समान रूप से सम्मान देगा और इनकी जो भी धार्मिक भावनाएँ हैं उनका आदर करेगा। ऐसा नहीं होगा कि जो राज्य है किसी एक धर्म को, जैसे मान लो किसी हिंदू धर्म को या किसी मुस्लिम धर्म को ही विशेष दर्जा दे और बार-बार उसी धर्म का क्या करे, विशेष रूप से आगे बढ़ाने का प्रयास करे। ऐसा हमारे देश में नहीं होता है। इसे ही धर्मनिरपेक्षता कहा जाता है। बच्चों, धर्म को राज्य से अलग रखना महत्वपूर्ण क्यों होता है? ये प्रश्न आता है कि आखिर ऐसा क्यों है कि हमारा राज्य और धर्म दोनों अलग-अलग होने चाहिए। तो इससे पहले आपको ये ध्यान होगा, हमने पढ़ा था कि धर्म के आधार पर कुछ लोग होते हैं जो बहुत बड़े समूह में रहते हैं, कुछ लोग होते हैं जिनका धार्मिक समूह छोटा होता है। तो ऐसी स्थिति में क्या होगा, जो बहुलवाद होगा यानी जो बड़ा समूह होगा वो ताकतवर बन जाएगा और वह अल्प जो समूह होगा धार्मिक जो, उसके ऊपर क्या करेगा, अपनी ताकत का उपयोग करेगा, यानी ऐसे लोगों का शोषण होगा जो कि अल्पमत में है। तो इसलिए क्या क्यों जरूरी है इन दोनों को अलग करना? पहले तो बहुमत की निरंकुशता के चलते जो धार्मिक अल्पसंख्यकों के साथ होने वाले भेदभाव व जोर जबरदस्ती को रोकने के लिए। यानी क्यों अलग करना जरूरी है, क्योंकि धर्मनिरपेक्षता के माध्यम से हम जो अल्पसंख्यक धार्मिक लोग हैं उनकी क्या करते हैं, उनको समान अवसर प्रदान करते हैं जो कि बहुमतवादियों को भी प्राप्त है। दूसरा, भेदभाव के चलते जो मौलिक अधिकारों का हनन होता है उसको रोकने के लिए। दूसरा, ये कानून बनाया गया धर्मनिरपेक्षता के तहत कि धार्मिक नीतियां ऐसे कोई भी नियम लागू नहीं करेगी अपने धर्म के लोगों के साथ जो कि उनके व्यक्तिगत मौलिक अधिकारों का शोषण करते हों। यानी कि जो मनुष्य का खुद का व्यक्तिगत जो जीने का अधिकार होता है और समानता का अधिकार होता है, स्वतंत्रता के जो मौलिक अधिकार हैं, उनमें किसी भी धार्मिक नीति का हस्तक्षेप नहीं होगा। अगर ऐसा होता है तो धर्मनिरपेक्षता के तहत संविधान उसको दंड प्रदान करता है। तीसरी बात लिखी गई है कि लोगों के धार्मिक चुनाव के अधिकार की रक्षा करने के लिए इसका हमारे क्या होता है कि भाई सभी लोगों को अपने अपने धार्मिक चुनाव का अधिकार दिया गया, यानी कि कोई भी व्यक्ति चाहे वो किसी भी धर्म का हो, वो अपने धर्म से किसी दूसरे धर्म में जाने की उसको छूट दी गई है। यानी कि वो हिंदू से मुस्लिम बन सकता है, मुस्लिम से वो सिख बन सकता है, सिख से वो बौद्ध बन सकता है। यह अधिकार हमें दिया गया है कि हम किसी भी धार्मिक चुनाव को कर सकते हैं।
इसका अर्थ यह है कि देश के किसी भी व्यक्ति को एक धर्म से निकलने और दूसरे धर्म को अपनाने का या धार्मिक उपदेशों की अलग ढंग से व्याख्या करने की स्वतंत्रता होती है। हमारे भारत में ये भी कहा गया है कि आप जिस धर्म के अनुयायी हैं, उस धर्म से संबंधित आस्था के जो प्रतीक होते हैं, जो नियम होते हैं, उनको आप अपना सकते हैं। साथ ही क्या कर सकते हैं, उनका प्रचार प्रसार भी कर सकते हैं और उपदेश भी दे सकते हैं और उपदेशों की व्याख्या भी आप कर सकते हैं। आपने देखा होगा, बहुत सारी धार्मिक मंडलियाँ होती हैं, जैसे हिंदू धर्म में जो भजन मंडलियाँ होती हैं, मुस्लिम धर्म के अंदर कव्वाली गाई जाती है। इसी तरीके से अपने अपने धर्म के लोग अपने अपने जो आस्थाओं के जो प्रतीक चिन्ह होते हैं, जो उनका संगीत होता है, जो गायन होता है, उसका प्रचार प्रसार करते हैं। ये हमारे धर्मनिरपेक्षता के तहत हमें स्वतंत्रता प्रदान की गई है। तो इस प्रकार धर्म को राज्य से अलग रखना महत्वपूर्ण हो जाता है, क्योंकि इससे सभी लोगों के धार्मिक आस्थाओं का सम्मान किया जाता है। भारतीय धर्मनिरपेक्षता क्या है? अगर हम बात करें कि हमारे भारत में यह जो शब्द लिखा गया है भारतीय धर्मनिरपेक्षता, उससे क्या अर्थ निकलता है? तो बच्चों, इसके तहत हमारा संविधान कहता है कि भारतीय राज्य धर्मनिरपेक्ष रहेगा, हमेशा के लिए धर्मनिरपेक्ष रहेगा। इन उद्देश्यों को साकार करने के लिए निम्नलिखित बातों पर ध्यान रखा जाता है। हमारे संविधान में जो धर्मनिरपेक्षता का शब्द लिया गया है, उसके कुछ उद्देश्य निर्धारित किए गए हैं और वो उद्देश्य कौन-कौन से हैं? इसमें है पहला, कोई एक धार्मिक समुदाय किसी दूसरे धार्मिक समुदाय का न दबाए, यानी कि किसी भी दूसरे समुदाय को न दबाए। इसके तहत हम क्या देखते हैं बच्चों कि मान लो कोई एक धर्म के व्यक्ति हैं जो बड़ी संख्या में हैं और कोई दूसरा धर्म के जो अनुयायी हैं वो छोटी संख्या में है, तो होता क्या है, एक धर्म के लोग उस दूसरे धर्म के जो अनुयायी होते हैं उन पे दबाव बनाते हैं, उन पे अपनी ताकत का उपयोग करते हैं। तो ऐसी स्थिति में हमारा ये नियम बनाया गया है कि ऐसे संविधान के तहत ऐसी स्थिति अगर उत्पन्न होती है तो उसके लिए दंड का प्रावधान किया गया है। दूसरी स्थिति के अंदर दूसरा उद्देश्य जो है वो है कुछ लोग अपने ही धर्म के अन्य सदस्यों को न दबाएं। अब ये तो बात थी एक धर्म से दूसरे धर्म की। कई बार ऐसा होता है कि कोई एक ही धर्म है, जैसे मान लो हिंदू धर्म है, हिंदू धर्म के लोग हैं और ये धर्म के सभी लोग हैं, इसमें बहुत सारी जातियां आती हैं, अलग-अलग जातियां आती हैं। तो कई बार आपने देखा होगा कि कुछ जातियां दूसरी जातियों का शोषण करती हैं, यानी हिंदू धर्म के अंदर कुछ जातियां अपने आप को उच्च मानती हैं और कुछ जातियों को वो क्या कहती हैं कि ये जातियां निम्न हैं। तो क्या किया जाता है कि ये जो उच्च, अपने आप को उच्च मानने वाली जो जातियां हैं वो निम्न जातियों के नाम पे दूसरे लोगों के साथ में क्या करती हैं, भेदभाव करती हैं। तो ऐसी स्थिति के लिए भी हमारे धर्मनिरपेक्षता में ये नियम बनाया गया है कि ऐसी स्थिति उत्पन्न न हो, अगर ऐसा होता है तो वह भी एक अपराध होगा।
तीसरा उद्देश्य है, राज्य न तो किसी खास धर्म को थोपेगा और न ही लोगों की धार्मिक स्वतंत्रता छीनेगा। अब तीसरी बात कही गई है स्वयं राज्य के ऊपर। राज्य क्या कहता है कि भाई किसी भी धर्म को किसी भी व्यक्ति के लिए अनिवार्य नहीं किया गया है। यानी कि राज्य ऐसा नहीं कहेगा कि भाई आपको तो हिंदू धर्म का ही होना है, आपको मुस्लिम धर्म ही मानना है, आपको ईसाई धर्म का ही व्यक्ति बनना पड़ेगा, ऐसा राज्य नहीं कर सकता। साथ ही जो व्यक्ति धार्मिक है वो किसी भी धर्म को अपनाने की उसको स्वतंत्रता दी गई है। ऐसा नहीं है कि जो व्यक्ति अपने धर्म को दूसरे धर्म में परिवर्तित करना चाहे, यानी कि पूजा पाठ का जो तरीका है वो बदलना चाहे, तो धर्म के नाम पर सरकार उसको क्या करे, रोक दे, ऐसा संभव नहीं है। तो इसके लिए राज्य धर्म की स्वतंत्रता हमें प्रदान करता है। ये हमारे धर्मनिरपेक्षता के उद्देश्य निर्धारित किए गए हैं। भारत में धर्मनिरपेक्षता को स्थापित करने के जो तरीके हैं वो क्या हो सकते हैं। अब उद्देश्यों को बनाने के बाद में उनको पूरे देश में स्थापित करने के लिए भारत में तीन तरीके अपनाए गए हैं। पहला तरीका है वह खुद को धर्म से दूर रखता है। वह कौन? वह का मतलब है यहाँ पर राज्य से। दूसरा हस्तक्षेप की नीति और तीसरा है अहस्तक्षेप की नीति। ये तीन तरीके हैं। इन तीनों तरीके के आधार पर धर्मनिरपेक्षता को राज्य में स्थापित किया जाता है। समझ में आया? तो चलिए एक एक कर कोई पढ़ते हैं। खुद को धर्म से दूर रखता है। कौन रखता है? राज्य जो होता है वो खुद को धर्म से दूर रखता है। इससे तात्पर्य होता है दो मुख्य बिंदुओं के आधार पर हम इसको समझ सकते हैं। भारतीय राज्य की बागडोर न तो किसी धार्मिक समूह के हाथों में है और न ही राज्य किसी एक धर्म को समर्थन देता है। यानी इसके तहत क्या है कि वह खुद को धर्म से दूर रखेगा, राज्य न तो किसी धर्म को मानेगा। यानी हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, बौद्ध जितने भी धर्म के लोग हैं वो समान रूप से सरकार में अपनी भागीदारी निभा सकते हैं। सरकार किसी विशेष धर्म के आधार पर किसी व्यक्ति विशेष को विशेष दर्जा नहीं देगी, ऐसा हमारा राज्य में वर्णित है। दूसरा, किसी भी धर्म को समर्थन न देने के साथ में किसी भी धार्मिक समूह के हाथ में क्या नहीं देगी, पूरी सरकार की बागडोर नहीं देगी, सभी को समान अवसर प्राप्त होगा। इसके लिए आप उदाहरण अपने विद्यालय में ही देख सकते हैं। हमारे विद्यालय में जो विशेष समारोह होते हैं वो मुख्य रूप से स्वतंत्रता दिवस का होता है और गणतंत्र दिवस का होता है। ऐसा क्यों नहीं है कि हम ईद मनाएं बहुत जोर से, हम दिवाली मनाएं बहुत जोर से? क्योंकि ये इसलिए नहीं है क्योंकि भारत में सभी धर्मों को समान रूप से माना गया है। हम किसी विशेष धर्म को विशेष रूप से नहीं मान सकते हैं। दूसरा है अहस्तक्षेप की नीति। अहस्तक्षेप की नीति का जो तरीका होता है उसके तहत राज्य के माध्यम से ये कहा जाता है कि अगर किसी धर्म के अंदर कोई विशेष आस्था वाले नियम हो तो उनके लिए कभी-कभी छूट दे दी जाती है। समझ में आया? जैसे आप यहाँ पर एक तस्वीर देख सकते हैं, इस तस्वीर के अंदर दो जो दोस्त हैं उनमें एक ने तो हेलमेट लगा रखा है और एक ने हेलमेट नहीं लगा रखा है। आपको ध्यान हो कि हेलमेट लगाना क्या है, कानून है, और इस कानून का अगर उल्लंघन करते हैं, अगर हम हेलमेट नहीं लगाते हैं तो हमारे ऊपर जुर्माना लगाया जाता है। लेकिन यह जो व्यक्ति है परमीत, यह सिख धर्म का अनुयायी है और सिख धर्म का होने के कारण इसने क्या पगड़ी लगाना इसका क्या है, एक धार्मिक प्रतीक है। तो ऐसी स्थिति में सरकार के द्वारा या हमारे राज्य के द्वारा ऐसे धार्मिक नियमों में जो कानून में जो छूट होती है वो इन्हें प्रदान की जाती है। यानी इस परमीत को हेलमेट लगाने की नहीं लगाने की छूट दी गई है। सभी धर्मों की भावनाओं का सम्मान करने और धार्मिक क्रियाकलापों में दखल न देने के लिए राज्य कुछ खास धार्मिक समुदायों को कुछ विशेष छूट देता है। समझ में आ गया? ये कहती है अहस्तक्षेप की नीति। तीसरी जो तरीका होता है वो होता है हस्तक्षेप का तरीका। हस्तक्षेप का तरीका ये होता है बच्चों कि जब संविधान के कुछ आदर्श जो निश्चित किए गए हैं उन आदर्शों का या फिर किसी व्यक्तिगत रूप से मौलिक अधिकारों का अगर हनन होता है तो ऐसी स्थिति में क्या होगा, सरकार जो होगी, धार्मिक जो कानून होंगे उनका उनमें हस्तक्षेप करेगी। यानी मौलिक अधिकारों के हनन होने पर राज्य को समुदायों के धर्म पर आधारित निजी जो कानून होते हैं उन निजी कानूनों में हस्तक्षेप करना पड़ सकता है। यानी जो निजी कानून होते हैं, अपने अपने धर्म के जो नियम बने हुए होते हैं उनके अंदर हमारे राज्य का हस्तक्षेप बन जाता है। कब? जब मौलिक अधिकारों का हनन हो, किसी व्यक्ति विशेष के साथ में शोषण किया जा रहा हो, साथ ही हमारे संविधान के जो मूल्य आदर्श दिए गए हैं अगर उनका कोई उल्लंघन करता है। मान लो कोई ऐसा व्यक्ति है जो हमारे देश का जो तिरंगा है, जो हमारा राष्ट्रध्वज है, जो पूरे देश का प्रतीक होता है, अगर कोई धार्मिक व्यक्ति अपने समारोह में उस तिरंगे का उपयोग न करके उसका दुरुपयोग करे, मान लो उसको कुचले जलाए, तो ऐसी स्थिति में क्या होगा, हमारे जो संविधान के आदर्श हैं उनका उल्लंघन हो रहा है, तो ऐसी स्थिति में हमारे संविधान के तहत उसको दंड दिया जाएगा। क्यों? क्योंकि उसने संविधान के आदर्शों का उल्लंघन किया है। तो इसे कहते हैं हस्तक्षेप का तरीका। दूसरा, राज्य हस्तक्षेप सहायता के रूप में भी कर सकता है। संविधान धार्मिक समुदायों को अपने स्कूल और कॉलेज खोलने का अधिकार देता है।
हमने देखा कि कुछ धार्मिक जो लोग होते हैं वो अल्पसंख्यक होते हैं और वो अल्पसंख्यक जो लोग होते हैं अपनी संस्कृति और अपनी सभ्यता को बढ़ाने के लिए सरकार उनको क्या करती है, सहायता प्रदान करती है और वो विद्यालय और कॉलेज खोलने के लिए सरकार उनको विशेष छूट देती है। तो इस माध्यम से क्या होता है, जो अल्पसंख्यक धर्म के जो लोग होते हैं उनको अपनी संस्कृति का प्रचार प्रसार करने का अवसर प्राप्त होता है। तो बच्चों अब देखते हैं कि भारतीय धर्मनिरपेक्षता दूसरे लोकतांत्रिक देशों से किस प्रकार से अलग है। यहाँ पर हम एक छोटा सा उदाहरण लेते हैं अमेरिका का। अमेरिका जो संयुक्त राज्य अमेरिका है वो लोकतांत्रिक देश है, भारत भी लोकतांत्रिक देश है। अमेरिका के संविधान के प्रथम संशोधन में ये बात साफ-साफ लिखी गई है कि भाई अमेरिका जो होगा वो अपने राज्य को धर्म से बिल्कुल पृथक रखेगा, यानी कि धार्मिक कानूनों में राज्य का कोई हस्तक्षेप नहीं होगा। जबकि भारत के साथ ऐसा नहीं है। भारत के अंदर धर्म को और राज्य को अलग तो रखा गया है, लेकिन सैद्धांतिक रूप से। अगर ऐसा होता है कि संविधान के आदर्शों में या किसी व्यक्ति विशेष के मौलिक अधिकारों का अगर धर्म के नाम पे हनन होता है तो हमारा भारत राज्य का संविधान उसमें हस्तक्षेप करेगा और संविधान के माध्यम से क्या होगा, ऐसी स्थिति में धार्मिक कानूनों पर रोक लगा दी जाएगी। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं संयुक्त राज्य अमेरिका में राज्य और धर्म के पृथक्करण का मतलब है कि राज्य और धर्म दोनों ही एक दूसरे के मामलों में किसी तरीके का दखल नहीं दे सकते हैं। जबकि भारत के साथ में क्या है, भारतीय धर्मनिरपेक्षता में राज्य धर्म से अलग तो है, लेकिन धर्म से उसका फासला कैसा है, सैद्धांतिक है। इसका मतलब है संविधान में दिए गए आदर्शों के आधार पर राज्य किसी भी धर्म के मामलों में हस्तक्षेप कर सकता है। यानी हमारे राज्य को लगे कि संविधान के आदर्शों का या किसी मौलिक अधिकार का हनन हो रहा है तो भारतीय संविधान के तहत उसमें राज्य हस्तक्षेप कर सकता है। तो इस प्रकार बच्चों, भारतीय राज्य धर्मनिरपेक्ष है और धार्मिक वर्चस्व को रोकने के लिए कई तरीके से काम करता है। भारतीय संविधान अपने नागरिकों को मौलिक अधिकारों के का आश्वासन देता है और ये मूलभूत अधिकार धर्मनिरपेक्ष सिद्धांतों पर आधारित है। लेकिन आज भी भारतीय समाज में इन अधिकारों का उल्लंघन हो रहा है, अतः हमारे सामने संवैधानिक व्यवस्था की जरूरत बनी हुई है। इन्हें हम अधिक इन हमें इन अधिकारों के प्रति संवेदनशील बनना चाहिए। अंत में बच्चों यही है कि हम धर्मनिरपेक्ष तो हैं, लेकिन आज भी समाज में ऐसी कुछ घटनाएँ हो रही हैं जो कि धर्म के आधार पर सामान्य लोगों के साथ में भेदभाव कर रही हैं। तो हमें क्या होना चाहिए, ऐसी धार्मिक नीतियों के प्रति संवेदनशील होना चाहिए और धर्मनिरपेक्षता का जो मूल अर्थ है उसको अपने जीवन में अपनाने का प्रयास करना चाहिए।
तो बच्चों, ये अध्याय हमारा यहीं पर समाप्त होता है। अगले हम भाग में इस अध्याय से संबंधित जो अभ्यास प्रश्न हैं उनका अध्ययन करेंगे। तब तक के लिए बने रहिए।
बच्चों, आज हमने पढ़ा है कक्षा छः में अंग्रेजी विषय में बुक हनी सकल से हू डिड पैट्रिक्स होमवर्क भाग दो, कक्षा सात में विज्ञान विषय में प्राणियों में पोषण, मानव में पाचन तंत्र भाग दो, व कक्षा आठ में सामाजिक विज्ञान विषय में सामाजिक एवं राजनीतिक जीवन बुक से धर्मनिरपेक्षता की समझ। बच्चों, कल हम पढ़ेंगे कक्षा छः में सामाजिक विज्ञान विषय में हमारे अतीत बुक से आखेट, खाद्य संग्रह से भोजन उत्पादन तक आरंभिक मानव। कक्षा सात में विज्ञान विषय में प्राणियों में पोषण अध्याय से अभ्यास प्रश्न भाग तीन व कक्षा आठ में सामाजिक विज्ञान विषय में संसाधन और विकास भूगोल बुक से संसाधन एक परिचय।
बच्चों, हमारे इस कार्यक्रम के कंटेंट पार्टनर हैं मिशन ज्ञान तथा इस कार्यक्रम में तकनीकी सहयोग UNICEF, Sterlite, Aid India Foundation एवं पिरामल फाउंडेशन द्वारा प्रदान किया जा रहा है।
बच्चों, आपको यह कार्यक्रम कैसा लगा? अपने सुझाव अवश्य दें। कार्यक्रम से संबंधित आपके सुझाव हमें ईमेल और डाक द्वारा भेज सकते हैं। हमारा ईमेल एड्रेस है feedback dot Shiksha Darshan two zero two one at the rate Gmail dot com और डाक का पता है निदेशक Rajasthan राज्य शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद 111 सहेली मार्ग, सहेलियों की बाड़ी के सामने, Udaipur three one three double zero one.